नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दो से ग्यारह अप्रैल को चैत्र नवरात्रि, नौ राशियां होंगी करोड़पति। दोस्तों, पूरे बहत्तर सालों के बाद दो अप्रैल 2022 से ग्यारह अप्रैल 2022 यानी इन नौ दिनों में बन रहा है दुर्लभ महाशुभ संयोग, महालक्ष्मी योग। ये नौ राशियां होंगी धन से मालामाल। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से इन नौ दिनों में बन रहे हैं महालक्ष्मी योग, महाशुभ संयोग से इन नौ राशि वाले लोगों की किस्मत चमकने वाली है। ये नौ राशि वाले लोग धन से मालामाल होने वाले हैं, जिन पर माता रानी बहुत अधिक प्रसन्न हो गई हैं, जिससे इन नौ राशि वाले लोगों के जीवन में अब आने वाले हैं खुशियां ही खुशियां, जिससे इन नौ राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये खुशनसीब भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है जो कि माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से इस बार के चैत्र नवरात्रि में धन से मालामाल होने वाली हैं, करोड़पति बनने वाली हैं। इस वीडियो में हम आपको इन्हीं नौ राशि, नौ राशि वाले जातकों के खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो इन नौ राशि वाले लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, इंपॉर्टेंट रहने वाली है, खास रहने वाली है। दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करें उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं उन खुशनसीब नौ भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से दो अप्रैल 2022 से ग्यारह अप्रैल 2022 यानी कि इन नौ दिनों में धन से मालामाल होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ अलग-अलग रूपों की पूजा की जाती है। माँ दुर्गा को सुख, समृद्धि और धन की देवी माना जाता है। नवरात्रि के दौरान माँ दुर्गा के विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। चैत्र नवरात्रि हिंदू धर्म के पवित्र त्योहारों में से एक है। चैत्र नवरात्रि के दौरान माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। माना जाता है कि नवरात्रि में माता रानी की पूजा अर्चना करने से सभी देवी देवताओं प्रसन्न होते हैं, साथ ही देवी दुर्गा की खास कृपा प्राप्त होती है। साल भर में कुल चार नवरात्रियां आती हैं, जिसमें से चैत्र और शारदीय नवरात्रि का विशेष महत्व होता है। इस साल चैत्र नवरात्रि दो अप्रैल 2022 से शुरू होकर ग्यारह अप्रैल 2022 तक रहेगी। जो लोग इन नौ दिनों में माँ दुर्गा के सच्चे मन से विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं, माँ दुर्गा उनकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण कर देती हैं और उनके जीवन में होती है खुशियां ही खुशियां। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि हर एक इंसान अपने भविष्य को लेकर काफ़ी सजग रहने की कोशिश करता है और इस दुनिया में हर व्यक्ति अपने भविष्य को जानने की उत्सुकता भी रखता है, क्योंकि मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व माना गया है। इनकी चाल से ही सीधा हमारे सामान्य जीवन पर असर पड़ता है। किसी ग्रह की दशा बदलने से राशियों की भी दशा निरंतर बदलती रहती है। इस बार चैत्र नवरात्रि के समय में एक ऐसा महासंयोग बन रहा है जिससे माँ लक्ष्मी जी स्वयं इन नौ राशि वालों की किस्मत चमकाने वाली हैं। जी हाँ दोस्तों, धन की देवी माता लक्ष्मी जी इस बार इन नौ राशि वाले जातकों पर बहुत अधिक मेहरबान हो रही हैं। जी हाँ दोस्तों, देवी माता लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा गया है और कहा जाता है कि इनकी कृपा जिसके ऊपर भी हो जाए उसका जीवन खुशियों से भर जाता है। यह बात तो हम सभी जानते हैं कि इस दुनिया में सभी का भाग्य एक बराबर नहीं होता। किसी की अमीरी और किसी की गरीबी उसकी मेहनत पर निर्भर करती है। अगर कोई गरीब व्यक्ति पैदा हुआ तो वह अपनी मेहनत से अमीर बन सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहे अमीर हो या फिर गरीब, उनके अंदर धन कमाने की चाहत बाकियों से अधिक होती है। ऐसे में हमारे ग्रह नक्षत्रों में कोई भी परिवर्तन होता है तो उसका असर कुछ राशियों पर सकारात्मक तो कुछ राशियों पर नकारात्मक पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस चैत्र नवरात्रि में ऐसा महा संयोग, महालक्ष्मी योग बन रहा है, जिसमें से कि बारह में से नौ राशियाँ ऐसी हैं जिनकी किस्मत खुद माता लक्ष्मी चमकाने वाली हैं। इन नौ राशियों को करोड़पति बनाने वाली हैं माता लक्ष्मी जी, जिससे इन राशि वालों के भाग्य काफ़ी ज़्यादा चमकने वाले हैं। सातवें आसमान पर रहेंगे, धन से मालामाल करने वाली हैं, धन संपदा से मजबूत रहेंगी। माता लक्ष्मी इन्हें धन संपत्ति ऐश्वर्य से मजबूत करने वाली हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है जो कि माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से धन से करोड़पति मालामाल होने वाली हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों इस लिस्ट में सबसे पहला जो नाम आता है वो है यहाँ पर मेष राशि। मेष राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। माता लक्ष्मी जी और माता दुर्गा की असीम कृपा बरसेगी। अब आप कई प्रकार की योजनाओं का लाभ इसमें उठा सकते हैं। आपके द्वारा लिया गया निर्णय काफ़ी सराहनीय होगा। जो भी कार्य करेंगे, जो भी फैसला लेंगे वो उचित साबित होगा। बता दें कि इस समय आप दुगने रफ्तार के साथ तेजी से विकास करते चले जाएंगे। अब आपका भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपके जितने भी कार्य ठप्प पड़ गए थे, बंद बंद पड़ गए थे, वो एक बार फिर से शुरू होंगे। माता दुर्गा की कृपा से अब आपको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होगी। माँ दुर्गा की कृपा से, माँ लक्ष्मी कृपा से इसमें वैवाहिक जीवन में उत्तम संतान की प्राप्ति होगी। संतान संबंधित समस्याएं खत्म होंगी और वैवाहिक जीवन में खुशियां बरसेंगी। साथ ही लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ ढेर सारी मीठी मीठी बातें होंगी। अगली जो राशि आती दोस्तों वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो भी कार्य आपका रुका हुआ है वो कार्य आपका तेजी से अब पूरा होगा। माता लक्ष्मी कृपा से खास आपको महत्वपूर्ण कोई शुभ सूचनाएं मिल सकती है। बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी। साथ ही साथ बता दें कि नौकरी में प्रमोशन और सैलरी में वृद्धि होगी। माँ लक्ष्मी कृपा से बड़े अधिकारियों के साथ संबंध बेहतर होंगे। साथ ही नई जॉब, नई नौकरी लगने की उम्मीद बनी हुई है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामले में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। अब अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी, अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो भी कार्य आपका अधूरा था वो कार्य अब तेज़ी से पूरा होगा। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में आपकी वृद्धि देखने को मिलेगी। जो कार्य काफ़ी समय से अधूरे थे वो कार्य अब आपके पूरे होने वाले हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो इच्छाएं पूरी होंगी, गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, सुख साधनों में वृद्धि करेंगे, कई प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य आपके अधूरे थे अब वो कार्य आसानी से पूरे होने वाले हैं। यानी कि इसमें आप दुगने रफ्तार के साथ तेजी से विकास कर पाएंगे। माता लक्ष्मी कृपा से और माता दुर्गा कृपा से वैवाहिक जीवन के साथ साथ जो अविवाहित जातक उनके नए रिश्तों की चर्चाएं होंगी, नए रिश्ते तय होते नजर आएंगे। शादी विवाह का शुभ मंगल कार्यक्रम होता चला जाएगा और बेहतर से बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों, अब आपके भाग्य बहुत तेजी से चमकेंगे, अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कुछ भी दिक्कतें थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, अब आपकी दूर होने वाली है। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त होगा, नए भवन का निर्माण करेंगे और साथ ही साथ नए घर की शुरुआत कर सकते हैं, जमीन प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं और साथ ही साथ इसमें इन्वेस्ट भी आप जमीन प्रॉपर्टी में कर सकते हैं, जो आगे चलकर आपको बहुत फायदेमंद साबित होगा। दोस्तों इसमें आप कोई भी फाइनेंशियल प्लानिंग कर सकते हैं, घर परिवार के लिए महत्वपूर्ण डिसीजन और निर्णय ले सकते हैं। माँ लक्ष्मी की कृपा से इसमें आप महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। करोड़पति बनने के और धन से मालामाल बनने के कई सुनहरे मौके मिलेंगे। लॉटरी सट्टा में भाग आजमाएंगे तो विशेष लाभ होगा। अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है दोस्तों बता दे वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के को अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, बहुत ही भाग्यशाली रहेंगे, क्योंकि इस बार की चैत्र नवरात्रि आपके लिए बहुत लकी रहेगी। इस बार की चैत्र नवरात्रि पर बन रहे हैं अद्भुत शुभ संयोग, जिसके कारण आपको करोड़पति बनने से अब कोई नहीं रोक सकता। दो अप्रैल से ग्यारह अप्रैल तक इस बन रहे चैत्र नवरात्रि पर महादुर्लभ शुभ संयोग पर विशेष लाभ होता नजर आएगा। अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कुछ भी दिक्कतें थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, अब आपकी वो दूर होने वाली है। यानी इसमें आप दुगने रफ्तार के साथ तेजी से विकास करते हुए आगे बढ़ेंगे। कई प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो जीवन में परेशानियां चल रही थी अब आपकी वो दूर होने वाली है। बता दें कि इसमें आपको बहुत ही लाभ देखने को मिलेगा, विशेषकर खुशखबरियां मिल रही है। अगली जो राशि यानी छठवीं जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि के जातकों अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, अनेक प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। घर परिवार का माहौल अच्छा रहेगा और स्टूडेंट के लिए, विद्यार्थियों के लिए भी काफ़ी खुशनसीब समय रहेगा, क्योंकि इस समय स्टूडेंट पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना के रखेंगे, पढ़ा हुआ लिखा याद रहेगा। माता लक्ष्मी कृपा से आपको इसमें अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। आगे चल के आपको एग्जाम में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। इसमें इंटरव्यू और प्रतियोगी परीक्षा में लाभ होता नजर आएगा। विदेश की यात्राएं कर सकते हैं, विदेशी कंपनियों से लाभ होगा। विदेश में जो अपने रहते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा अच्छी मुलाकातें होंगी, बेहतरीन बातें होंगी और कुछ बेहतरीन खुशखबरियाँ प्राप्त होंगी। लॉटरी सट्टा में विशेष लाभ होगा, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। अगली यानी जो यहाँ पर सातवीं जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर सिंह राशि।
सिंह राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी, अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे थे, जो पेंडिंग थे, वो कार्य अब आपके आसानी से पूरे होने वाले हैं। दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और साथ ही साथ इसमें आपकी मेहनत रंग लाएगी, किस्मत चमक जाएगी, भाग्य का साथ मिलेगा। माता लक्ष्मी कृपा से इस बार की चैत्र नवरात्रि आपके लिए बहुत ही लकी रहेगी। कई प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। कई प्रकार की योजनाओं के साथ साथ विशेष खुशखबरियाँ प्राप्त होंगी। जो जीवन में परेशानी चल रही थी, अब वो परेशानी आपके दूर होने वाली है। कुल मिलाकर कहा जाए तो स्थिति आपके पक्ष में रहेंगी। हर महत्वपूर्ण कार्य आसानी से पूरा होगा। माता रानी की कृपा ज़रूर बरसेगी। अगली जो राशि है, यानी कि आठवीं जो राशि आती है दोस्तों, बता दें वो है यहाँ पर वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी। अनेक जगहों से बड़ा धन लाभ हो सकता है, यानी कि इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे, माता लक्ष्मी कृपा से आपको वह पूरा होता नजर आएगा। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी, हर कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी। जो कार्य काफ़ी समय से अधूरे थे, पेंडिंग थे, वो कार्य आसानी से पूरे होते चले जाएंगे। यानी इसमें आप दुगने रफ्तार के साथ तेज़ी से विकास कर पाएंगे और तेज़ी से रफ्तार के साथ आगे बढ़ पाएंगे। विकास के मामले में बहुत आगे आप रहेंगे, तेज़ी से विकास कर पाएंगे और अच्छे खासे परिणाम भी आपको मिलेगा। इसमें आप जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे, वो उचित साबित होगा। अगली जो राशि है, यानी कि नौवीं जो राशि आती है दोस्तों, वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के आपको बता दें कि करोड़पति बनने के कई सुनहरे मौके मिलेंगे। इस बार की चैत्र नवरात्रि पर आप धन से मालामाल बन सकते हैं। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। कई प्रकार के खुशनसीब आपको भाग्यशाली अवसर मिलेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होगी। इसमें आप जितना पहले कमाते थे उससे दुगने रफ्तार के साथ तेजी से आगे बढ़ेंगे। कमाई के मामले में धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। जमीन, प्रॉपर्टी और रियल एस्टेट में काम कर रहे हैं तो अच्छा लाभ होगा। साझेदारी में अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त होगा। साथ ही बैंक बैलेंस बढ़ेगा, बैंक के क्षेत्र से लाभ होगा और इसमें आपका जो खर्च था वो कम आएगा। आर्थिक यानी परेशानी से बाहर निकलेंगे। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। राजनीति में आपका काफ़ी रुतबा और कद बढ़ सकता है। दोस्तों, ये नौ राशियाँ बहुत ही भाग्यशाली रहेंगी इस बार की चैत्र नवरात्रि पर। ये नौ राशियाँ हो सकती हैं धन से माला माल। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखेगा जय माता दी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माता दी।